Hey everyone, welcome back to my channel Honey Life and Style and myself Honey. And friends, आप सबकी काफ़ी ज़्यादा हाईली डिमांड आ रही थी कि आप अपने hair की किस तरीके से केयर करते हो, वैसा कुछ बताओ। तो मैं इस तरीके से वीकली करती हूँ ऐसा, और मेरे काफ़ी छोटे छोटे hair growth आए हैं, आप देख सकते हो। काफ़ी ज़्यादा hairfall हो रहे थे, तो मैं इस तरीके से वीकली अपना hair का केयर कर रही हूँ, तो आपको मैं शेयर कर रही हूँ वो। यहाँ पे मैं vitamin E capsule use कर रही हूँ, ये आपको कोई भी कॉस्मेटिक पे मिल जाएगा, hair सॉफ्ट एंड एसेंस है ये। और अगर ये कैप्सूल आपको ना मिले, ऐसे ये hair के लिए ही स्पेशलिस्ट होता है, बट ना मिले तो कोई बात नहीं है, जो घर पे vitamin e capsule आपको मिल जाते हैं या फिर केमिस्ट में मिल जाते हैं विटामिन ई के कैप्सूल, वो ले लीजिए और अपने hair के अकॉर्डिंग एक या दो ले लीजिए। मैं यहाँ दो ली हूँ। यहाँ पे मैं कैस्टर ऑयल यूज़ कर रही हूँ, तो इसमें आपने पाँच से दस बूंद तक कैस्टर ऑयल को भी यूज़ कर लेना है और फिर उसके बाद ऑलिव ऑयल यूज़ करना है। तो ऑलिव ऑयल का भी आप पाँच से दस ड्रॉप ले लीजिए, जितना आपके hair के अकॉर्डिंग आप ले लीजिए, सबको इक्वली ले लीजिए। तो इन सब ऑयल को मिक्स करिए और एक कॉटन की हेल्प से अपने पूरे रूट पे अच्छे तरीके से अप्लाई कीजिए। ये जितने अच्छे से आप अप्लाई करोगे रिजल्ट उतना ही अच्छा आपको मिलेगा। ऐसा करने से आपके hairfall कम होने लगेंगे, फिर आपकी जो dandruff होती है वो कम हो जाएगी और आपकी जो hair होती है वो काफ़ी सॉफ्ट एंड स्मूथ बन जाएगी। तो जब आप पूरे रूट पे इसे अप्लाई कर लो तो अच्छा एक मसाज भी लो, जिस तरीके से आप हल्का टिप्स की हेल्प से अच्छे तरीके से मसाज कर सकते हो, जिससे ब्लड सर्कुलेशन होगा। ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा तो जो भी आपके hair के प्रॉब्लम होते हैं, कंसर्न होते हैं, वो बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएंगे। धीरे धीरे आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस दिखने में आएगा। और हाँ, आपके खाने पीने से भी बहुत ज़्यादा असर पड़ता है आपके hairfall पे और आपकी स्किन पे, तो वो भी आपको ध्यान देना होगा। तो रूट्स के बाद अपने hair पे भी आपने ये ऑयल को अप्लाई कर लेना है अच्छे तरीके से और फिर पूरे hair को कॉम कर लें। जितने अच्छे तरीके से आप कॉम करोगे अपने रूट पे, उतना ही अच्छा आपका ब्लड सर्कुलेशन होगा। अब यहाँ पे मैं यूज़ करने जा रही हूँ High frequency machine. तो ऐसा आपने पार्लर में देखा होगा, High frequency machine use करते हैं, मैं हमेशा यूज़ करती हूँ पार्लर में अपने। तो ये High frequency machine आप अगर पर्सनल यूज़ के लिए भी चाहो तो ले सकते हो। मैंने कई सारे फेशियल में भी इसे यूज़ करके दिखाया है कि फेशियल में ये सारे कैसे यूज़ होते हैं। आज मैं hair के लिए बता रही हूँ कि कॉम को कैसे यूज़ करना है hair पे। तो ये देख सकते हो यहाँ नोब है जिसे आपने अटैच कर देना है, फिट कर देना है High frequency machine से। और फिर आपको इसमें एक प्लग भी मिलेगा जो आपने अपने स्विच बोर्ड पे लगाना है, जिससे करंट पास हो और उसमें इलेक्ट्रिक आए। अब अपने कॉम को इसी जो नोब है उसमें फिट करना है, तो इस तरीके से मैं फिट कर दे रही हूँ कॉम को।
अब यहाँ ऑन ऑफ का बटन है तो ऑन करेंगे ऑन करेंगे तो ये देख सकते हो पर्पल कलर का इसमें इलेक्ट्रिक पास होता है। तो इसी से आपको हाई फ्रिक्वेंसी का यूज़ करते हैं और आपके जब hair पे ये अप्लाई करते हैं तो इस तरीके से करंट सा निकलता है इसमें से। ये करंट थोड़ा पिंच सा करता है, बट ये आपके hair को बहुत ही अच्छे तरीके से क्लीन करता है, dandruff को रिमूव करता है और ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है। साथ में आपके जो hair होते हैं वो बहुत ही जल्दी आने लगते हैं, रीग्रोथ होने लगता है hair का। तो इसकी आवाज़ आप सुन सकते हो किस तरीके से आवाज़ हो रही है। जब ये hair से टच हो रहा है तो इससे करंट पास होता है जिसकी आवाज़ आपको आ रही है। और आप याद रखिए कि ये आपको कोई करंट नहीं लगेगा इससे, बस थोड़ा सा चुभता है, थोड़ा पिंच सा करता है hair पे। High frequency machine मैं हमेशा यूज़ करते रहती हूँ तो मुझे इसे अप्लाई करने आता है। आप अगर न्यू हो तो इसके बारे में अच्छे से पहले जान लो और जब भी आप यूज़ करो तो मेटल का कोई प्रोडक्ट आपके hair पे या फिर आपके जो इयरिंग है ये सब नहीं होने चाहिए और अल्कोहल वाले प्रोडक्ट्स को भी बिल्कुल अप्लाई मत करना। आप रात को अप्लाई कर सकते हो या फिर दो घंटे पहले शैम्पू के कर सकते हो। और फिर ये रहा मेरा वीकली जो मैंने hair केयर आपसे शेयर किया है, कैसा लगा ज़रूर बताना। So till then bye bye.